नमस्कार, आप देख रहे हैं Doctor Saheb, आपके साथ मैं हूं मुस्कान। दर्शकों, हम सभी जानते हैं कि भारत जो है वो त्योहारों का देश है। त्योहार में हम खुद को मीठा खाने से रोक नहीं पाते हैं और साथ ही आज बहुत सारे मरीज़ हैं जो कहीं ना कहीं उन्हें मना होता है मीठा खाने से। तो इसी पे आज हम बातचीत करेंगे और ये जानेंगे कि जो भी डायबिटीज़ के पेशेंट है क्या वो मीठा त्यौहार में खा सकते हैं थोड़ा बहुत या नहीं। इसी पे खास बातचीत करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है Dr Surendra Kumar Sinha. आपको बता दें कि ये पीएमसीएच के रिटायर्ड फिजिशियन है। सर नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सर, आज हम सभी जानते हैं कि जो भारत है वो त्योहारों का देश है और त्यौहार में कहीं ना कहीं हम खुद को मीठा खाने से नहीं रोक पाते हैं। लेकिन अगर हम डायबिटीज़ के पेशेंट की बात करें, शुगर के पेशेंट की बात करें, तो क्या वो मीठा खा सकते हैं या नहीं, आपसे जानना चाहेंगे।
देखिए, ये बात ऐसी है कि मीठा अगर कभी खाएगा किसी पर्व में या कहीं एक दिन खा लेने से कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन मेन है कि वो कि क्वांटिटी की बात है। अगर ज़्यादा खाने से तो नुकसान है, थोड़ा बहुत खाने में कुछ नहीं है। शुगर तो सब चीज़ में है, ऐसा नहीं है शुगर बढ़ता है, लेकिन दवा रेगुलर होना चाहिए, चेकअप होते रहना चाहिए। तो लोग अब तो डायबिटीज़ के लोग काफ़ी दिन रह रहे हैं, दे आर क्रिकेटर प्लेयर्स हैं, पायलट हैं, they are going in so many services. अब वो हम लोग का पुराना डायबिटीज़ का जो था, दवा अच्छी अच्छी आ गई है, लोगों को इसका जागरूक हो गए हैं, दे आर टेकिंग. तो अब कहाँ पैर नहीं कटता है, अंगूठी नहीं कटता है, गैंग्रीन नहीं होता है, आँख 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 में जो डैमेज होता है। हाँ, दो तीन चीज़ ध्यान रखना है कि बराबर कंट्रोल अपना देखते रहना चाहिए शुगर का, नहीं तो खास करके आँख पर न्यूरो नर्व पर न्यूरोपैथी, वो उनको जो है सो किडनी डैमेज होने का डर रहता है, तो उसका देखते रहते हैं। उसका कंट्रोल करना है कि ग्लाइकोसिलेटेड तीन महीने का कितना उनका हेमोग्लोबिन रहता है, शुगर बराबर देखते रहें। और शुगर कंट्रोल रहेगा तो ऐसा नहीं है कि सब चीज़ छोड़ देना है टोटल, कभी कभी तो खा ही सकते हैं ना।
जी, और साथ ही आपसे जानना चाहेंगे, बहुत से ऐसे डायबिटीज़ है, शुगर के पेशेंट है जो इंसुलिन के तुरंत बाद मीठा खा लेते हैं, कुछ पेड़ा वेड़ा ले लेते हैं, तो ये सब करना कितना सही है गलत है?
हाँ, वो तो वो तो कंट्रोल करना तब मुश्किल है, कंट्रोल किया जाता है, ऐसा नहीं है कि टोटल उसको कर दें कि छूना नहीं है। अगर कभी थोड़ा खाएगा तो उससे कुछ नहीं होगा, क्योंकि कोई भी चीज़ खाते हैं अंत में तो ग्लूकोज बनता ही है, इसलिए वो चूँकि उसका एब्जॉर्प्शन बहुत क्विक होता है, इसलिए हम लोग मना करते हैं कि मीठा नहीं खाना है। तो मीठा खाने से इतना नहीं है जितना कि अगर स्ट्रेस हो रहा है बहुत ज़्यादा, उससे ज़्यादा बढ़ेगा। अगर उसको टोटल नहीं देंगे, थोड़ा बहुत खाने में कोई हर्ज नहीं है, लेकिन कंट्रोल रहना चाहिए, ये देखना बहुत इम्पोर्टेंट है। तो डाइट कंट्रोल, एक्सरसाइज और तब दवा तीन नंबर में आता है। दवा का रोल लास्ट में है, पहले ये दोनों है।
स्ट्रेस भी बहुत हो गया है लोगों में, वो भी ख़राब है। तो डायबिटीज़ का कंट्रोल अभी काफ़ी जागरूक रहने की ज़रूरत है। बहुत ज़्यादा खाने पीने में बहुत फ़र्क का नहीं है। लोग कहते हैं चावल नहीं खाइए, तो चाइना में चावल तो रोटी तो खाता नहीं है, चाइनीज़ को भी तो डायबिटीज़ होता है, बंगाली को भी होता है, वो लोग तो, इसलिए उसका ग्लाइकोसिलेटेड इंडेक्स का केवल बात है, एब्जॉर्प्शन कितना क्विक है। तो कभी-कभी खाने में कोई मना नहीं है, ऐसा नहीं है कि उसको छूना नहीं है,
जी, तो क्या डायबिटीज़ में चावल खाया जा सकता है?
बिल्कुल खाया जा सकता है, क्वांटिटी की बात है, वो खाने का कितना खा रहे हैं वो पता नहीं चलता है, ज़्यादा खा लेगा, रोटी में गिन के खाता है, उसका ग्लाइकोसिलेटेड इंडेक्स वो है कि स्लो एब्जॉर्प्शन होता है। अब ग्लूकोज खा लेगा तो बहुत फास्ट एब्जॉर्ब हो जाएगा। इसलिए चावल में उससे कम है, जल्दी होता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि चावल खाना नहीं है, चावल से भी कंट्रोल किया जा सकता है, मना नहीं।
देखते हैं कि स्ट्रेस से सभी ग्रसित हैं, तो मैं आपसे जानूं क्या कारण हो सकता है स्ट्रेस बढ़ने का?
स्ट्रेस तो ये है कि जो इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन हुआ, जो हमारा लाइफ वे ऑफ लाइफ बदल गया, कोई पैदल चलता नहीं है, पहले जो लोग चलते थे, खान पान उसी तरह का हो गया है, सब फास्ट फूड और ये सब बाजार के खाना, ये मैदे का चीज़, ये सब हैबिट्स बदल गई है, और एक्सरसाइज पूरा टोटल ख़त्म हो गया है। सब चीज़ डिश वॉशर आ गया तो वो आ, इसका आ, आपका आ, सारी चीज़ें, बस है, ट्रेन है, एयर है, पैदल चलना नाम की चीज़ अब है नहीं, ज़्यादातर आदमी जो पहले करते थे। तो वो लाइफ स्टाइल को जब तक ठीक नहीं, सब लाइफ स्टाइल डिजीज़ है, ब्लड प्रेशर हो या शुगर हो, सब उसी का बीमारी है। खास करके इंडियन लोगों में बहुत बदल गया है। अभी खान पान अच्छा हो गया, पहले इस तरह का इतना रिच खाना नहीं था, और जो लोग इंडियन लोग हैं उनमें थ्रिफ्टी जीन था कि फेमिन होता था तो नहीं खाते थे। अब उन लोगों को जो है इसका दिक्कत ये हो रहा है, खाना ओवर खा रहे हैं, सब चीज़ खा रहे हैं जो हम लोग पहले हमारे खाते थे रॉ मटेरियल वो नहीं, अब फास्ट फूड नया नया ट्रेंड आ गया, आइसक्रीम है, ये है, तो खाने का हैबिट भी बहुत बदल गया है। तो टोटल लाइफ स्टाइल, सोने का टाइम कम हो गया, स्ट्रेस होगा नहीं तो वो मुश्किल से चार घंटे तीन घंटा का डिफरेंस हो गया। टीवी आने के बाद अब सोता है आदमी डेढ़ दो घंटे बाद, दस बजे ग्यारह बजे के पहले कोई बात सोता नहीं है। तो उठने का टाइम भी उसी तरह का हो गया, एक्सरसाइज है ही नहीं, तो सारे लाइफ स्टाइल जो है सो तो बदल गए। इसी को ठीक करने की ज़रूरत है, इसी से सब बीमारी है, और ये पॉसिबल भी है।
सर बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी देने के लिए। आज हमने ये समझा है कि कहीं ना कहीं लाइफस्टाइल ही सभी बीमारियों का जड़ है।
सभी बीमारियों का।
अगर सही लाइफस्टाइल होगा तो हम कहीं ना कहीं बीमारियों से बच सकते हैं। तो आशा करते हैं दर्शकों की जो तमाम जानकारी है आपके लिए लाभदायक रही हो। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत कर लिए, साथ ही हमारे फेसबुक पेज को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।